चलिए बिहारी दोहा है। कहत नटत रीझत खिझत मिलत खिलत लजियात, और भरे भवन में करत हैं नैनन ही सो बात। तो एक नायक है और एक नायिका है। तो नायक कुछ कहता है, कहत नायक कुछ कहता है, तो नटत माने नायिका नटती है यानी मना कर देती है, रीझत। फिर नायक जो है रीझत माने प्रसन्न हो जाता है, उसकी इस चेष्टा पर नायक प्रसन्न हो जाता है। मतलब कहत नटत और रीझत तीन शब्द हैं। तो नायक कहता है, नायिका मना कर देती है, उसके इस मना करने पर रीझत वो प्रसन्न हो जाता है। खिझत, खिझत तो उसके इस प्रसन्नता पर वो नायिका खींचती है, खींच उठती है। खींच मतलब मतलब हल्का गुस्सा करना। फिर मिलत खिलत लजियात, वो मिलती है और खिलती है। इसका अर्थ ये है दोनों के नेत्रों का मेल होता है तो दोनों खिल उठते हैं। इसके पश्चात नायिका लजा जाती है। भरे भवन में, इस प्रकार भरे हुए भवन में दोनों नेत्रों के द्वारा ही बातें करते हैं। लखि गुरुजन बिच कमल सो शीसु छुआयो श्याम, हरि सन्मुख करि आरसी हियहि लगाई बाम। ठीक, आरसी में प्रतिबिंब दिखा। आरसी समझते हो? दर्पण होता है। आरसी माने दर्पण या शीशा। तो लखि गुरुजन, अब कृष्ण एक तरफ हैं, एक तरफ राधा जी हैं। वहां का वर्णन कवि करता है कि लखि गुरुजन, लखि माने देख कर, गुरुजन माने अपने बुजुर्ग लोगों को, गुरुजनों को। ठीक, गुरुजन मतलब बड़े बूढ़े लोग थे, उनके बीच में खड़े थे। तो लखि माने देख कर, श्री कृष्ण ने बुजुर्ग लोगों को देख कर बीच में उनके खड़े थे। बुजुर्गों के मतलब बड़े बड़े, उनसे उम्र में बड़े लोग तमाम थे, वहां पे वे खड़े थे। अचानक सामने से राधा आ गई।
तो लखि गुरुजन बिच कमल सो, लखि माने देख कर गुरुजनों के बीच में खड़े होकर देख करके कमल सो, तो श्री कृष्ण ने क्या किया, कमल से शीस छुआयो श्याम, कमल को अपने शीश से स्पर्श कराया, अपने सिर से स्पर्श कराया। और हरि सन्मुख करियारसी, हिये लगाई बाम, बाम माने उल्टा, उधर से, बाम माने उधर से, उधर से राधा ने क्या किया, हरि सन्मुख करी आरसी, भगवान कृष्ण के सामने आरसी माने दर्पण करके, शीशा करके, हिये लगाई बाम, हृदय से लगाया। तात्पर्य यह है कि श्री कृष्ण ने गुरुजनों के बीच में कमल को अपने सिर से लगाया। उनका यह तात्पर्य था कि हम तुम्हें, तुम्हारे चरणों को अपने सर पे रखते हैं। तो उधर से उन्होंने दर्पण दिखा के ये बताया कि मैं आपके सूरत को हृदय में रखती हूँ। ठीक, फिर अगला है पाई महावरु दैन को, पाई महावरु दैन को। पाई माने पैरों में, पाई महावर दैन को नाइन बैठी आए, और फिर फिर जान महावरी एड़ी मीड़त जाए। पैरों में महावर माने रंग लगाने के लिए नाइन आकर के बैठी और फिर फिर जान महावरी एड़ी मीड़त जाए। वो बार बार उसी एड़ी को रंगती जा रही है, क्योंकि उस नायिका की एड़ी महावर जैसी लाल रंग की है, इसमें भ्रांतिमान अलंकार है। तो वो समझ नहीं पा रही है कहाँ पे रंग लगाया है, कहाँ पे नहीं लगाया है। बार बार एक ही स्थान पे वो रंग को लगा रही है। यानी पैरों में महावर लगाने के लिए नाइन आकर के बैठी। नाइन कौन होती है? जो नौवा की वाइफ होती है, ठीक है, जो बाल काटते हैं उसकी पत्नी नाइन होती है। पहले देहात क्षेत्र में, अभी, अभी आज भी कहीं कहीं देखने को मिलता है, वो रंग लगाने आती हैं पर्वों त्योहारों पे। तो आकर के रंग लगाने के लिए उस नायिका के बैठी, तो फिर फिर जान महावरी, महावरी माने वो रंग लगी हुई उसको प्रतीत हो रही थी पूरी एड़ी, लेकिन वो बार बार एड़ी मीड़त जाए, एक ही एड़ी पे बार बार रगड़ती चली जा रही थी, ठीक है।